नेत्र रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अरुण कुमार गुप्ता ने आई फ्लू को लेकर लोगों को सतर्क रहने को कहा।
बारिश में कई बीमारियों के फैलने की आशंका रहती है। इस मौसम में आंखों का संक्रमण, कंजंक्टिवाइटिस, आई फ्लू भी काफ़ी फैलता है। इसलिए आई फ्लू को लेकर सतर्क व सावधान रहने के साथ जागरूकता भी जरूरी है। आई फ्लू से संक्रमित लोगों को बचाव इलाज के बारे में उमा प्रेम नेत्रालय के डायरेक्टर डॉक्टर अरुण गुप्ता ने बताया कि आई फ्लू में अचानक आंख लाल हो जाती है, आंख में जलन और चुभन की समस्या भी होती है। आज युवाओं और बुजुर्गों के साथ साथ बच्चे भी इसकी चपेट में हैं। उन्होंने आमजन से सावधानियां बरतने की अपील करते हुए कहा कि आई फ्लू होने पर बचाव हेतु अपनी आंखों को अपने हाथ से न छुएं, अपने हाथों को जरूर धोएं, अपने निजी चीज़ों जैसे तौलिया, रुमाल, तकिया, आई कॉस्मेटिक, आंखों के मेकअप आदि को किसी से साझा न करें। संक्रमित व्यक्ति से दूरी बनाएं, संक्रमित व्यक्ति के इस्तेमाल की चीज़ें इस्तेमाल न करें व ज़्यादा भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। जबकि आई फ्लू के दौरान सावधानी के रूप में टीवी या मोबाइल से खुद को दूर रखें। रोजाना इस्तेमाल किए जाने वाले रुमाल या तौलिया को नियमित रूप से बदलें एवं साफ रुमाल तौलिया ही इस्तेमाल करें। समय समय पर हाथों को साबुन से धोएं और सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। हर एक आधे घंटे में आंखों को ठंडे पानी से धोएं। चश्मे का इस्तेमाल करें। आंखों को बार बार हाथों से न छुएं।
हमारे नगर में, प्रदेश में और देश में इस समय आई फ्लू बहुत बढ़ता ही जा रहा है। आई फ्लू एक तरह की कंजंक्टिवाइटिस है और ये जो फैल रहा है ये एक एडिनोवायरल कंजंक्टिवाइटिस का नया स्ट्रेन है जो बहुत तेज़ी से फैल रहा है। हमारे स्कूलों में, घरों में, ऑफिसेज़ में, हर जगह ये बहुत तेज़ी से अपने पाँव पसार रहा है। तो हम इसके लक्षण जानते हैं कि आखिर इसके लक्षण क्या हैं। लक्षण में ये जो कंजंक्टिवाइटिस है, आंखें लाल हो जा रही हैं, बहुत ज़्यादा आँखों में चुभन हो रही है, आँखों से पानी आ रहा है, आँखें चिपक जा रही हैं और हमारे आँखों में दर्द भी हो रहा है सीवियर केस में, या कई बार हमारे आँख की पलकें सूज जा रही हैं। तो ये हमारे कंजंक्टिवाइटिस यानी आई फ्लू के लक्षण हैं। अब हम इनसे बचें कैसे? अगर किसी भी बच्चे को स्कूल के वर्क के या आई फ्लू हुआ है तो वो हमेशा ये बात का ध्यान दें कि किसी भी चीज़ की शेयरिंग ना करें। जैसे हमारा रुमाल है, टिफ़िन है, और हमेशा अपने हाथों को अच्छे तरह से धुलें, सैनिटाइज करें, हैंड वॉश अच्छे से करें, शेयर बंद कर दें कोई भी चीज़ का, और आँखों से कोई जो पानी निकल रहा है वो किसी के कांटेक्ट में ना आए, और अपने आँखों पे एक प्रोटेक्टिव ग्लासेस का उपयोग ज़रूर करें। अगर आपको आई फ्लू हो गया है और आपको तकलीफ़ हो रही है तो आप एंटीबायोटिक और लुब्रिकेटिंग दवाओं का सेवन कर सकते हैं। स्टेरॉयड दवाएं अपने मन से न डालें।
और अपने नज़दीकी चिकित्सक से आई फ्लू को दिखा के चिकित्सकीय परामर्श के अनुसार अपना ट्रीटमेंट लें और इससे बच के रहें। धन्यवाद।
सर, आई फ्लू आने से पहले क्या सावधानी बरत सकते हैं कि आई फ्लू ना हो?
हमने जैसा कि बताया कि इसमें सबसे पहले जो होता है ट्रेसिंग, कि कोई कांटेक्ट में आ गया, जैसे मुझे लग रहा है कि भाई इस बच्चे को आई फ्लू है या इस व्यक्ति को आई फ्लू है और उसकी आंखें लाल हैं, तो हम उसके द्वारा छुई हुई कोई चीज़ें, जैसे कोई पेन है, मोबाइल है, पेपर है, फोल्डर है, फाइल है, कपड़े हैं, तो हम उसको इस्तेमाल ना करें। और हमने उसके छुई हुई चीज़ों को अगर टच कर भी दिया है तो हम अपने हाथों को अच्छे तरीके से साबुन से हाथ धुलें और या अपने हाथों को सैनिटाइज़र से सैनिटाइज कर लें ताकि वायरस हमारे आँखों में न जाए। और किसी व्यक्ति की आंखें लाल हैं तो उसकी आंखों में बहुत ज़्यादा घूर के देखने की ज़रूरत नहीं है, वायरस उड़ के भी कई बार चला जाता है आंखों में।